हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं company law. Company law के अंदर आज हम दो सेक्शन करने वाले हैं डायरेक्टर से रिलेटेड। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये, एग्जाम में इनके क्वेश्चंस कई बार आते हैं। एक तो है सेक्शन नंबर 168 एंड एक है 169। 168 जो सेक्शन है वो डायरेक्टर के रेजिग्नेशन के बारे में बताता है कि अगर कोई डायरेक्टर चाहे तो अपने पद को छोड़ सकता है, रिजाइन कर सकता है। तो वो रिजाइन कैसे करता है, उसके लिए क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो ध्यान में रखनी होती है, उसका प्रोसेस क्या है, वो इस सेक्शन के अंदर दिया हुआ है। मैं यहाँ पर आपको थ्योरी नहीं रटा रहा हूँ, वो तो आपकी बुक या नोटबुक जो भी है उसमें भी लिखी होगी, मैं आपको इसको समझा देता हूँ। तो इसमें जो मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो करनी होती है Board of Director को, बीओडी को, यानी कि कंपनी को, ठीक है, ओके, ठीक। अब जिस भी डायरेक्टर को भी रिजाइन करना है, ये है डायरेक्टर, मान लेते हैं मिस्टर एक्स, ये डायरेक्टर साहब है, इनको रिजाइन करना है। तो रिजाइन करना है तो क्या करना पड़ेगा, इनको रिजाइन का नोटिस भेजना पड़ेगा। भाई हम रिजाइन करना चाहते हैं, नोटिस किसको भेज देंगे, बीओडी को, Board of Director को। Board of Director उस नोटिस को एक्सेप्ट करेंगे। उसके साथ में ही Board of Director को एक कॉपी भेजनी पड़ेगी किसको, आरओसी को। ये आरओसी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी, तो आरओसी को एक, आ, डीआईआर फॉर्म 12 भर करके भेजना पड़ेगा कि ये जो मिस्टर एक्स है ये रिजाइन कर रहे हैं हमारी कंपनी से। और जो मिस्टर एक्स डायरेक्टर हैं जो रिजाइन होना चाहते हैं उनको भी आरओसी को डीआईआर 11 फॉर्म भर के 30 दिन के अंदर अंदर भेजना पड़ेगा। तो 30 दिन के अंदर अंदर D I, D I R 11 form ROC को भेजेंगे जो डायरेक्टर, अ, रिजाइन करना चाहता है वो, और 30 दिन के अंदर ही कंपनी भी भेजेगी जब इसने नोटिस भेजा है कंपनी को, यानी कि Board of Director को। उसके बाद में जो है वो डायरेक्टर रिजाइन कर पाएगा, ठीक है। तो ये सिंपल सेक्शन था। अब आप अगर थ्योरी पढ़ेंगे तो आपको चीजें समझ में आ जाएगी, ठीक। अगला जो हमारा सेक्शन है वो अच्छा है, वो है सेक्शन नंबर 169। सेक्शन नंबर जो 169 है यह है Removal of Director को। हाँ जी, डायरेक्टर को रिमूव भी किया जा सकता है, वो जाना नहीं चाहता लेकिन फिर भी उसको हटाया जा सकता है, रिमूव किया जा सकता है कंपनी से। लेकिन ऐसे कैसे रिमूव किया जा सकता है, इसका भी तो कुछ प्रोसेस होगा। और रिमूव करेगा कौन, रिमूव करेंगे शेयर होल्डर्स, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है, उसके सेक्शन अलग है, लेकिन हम यहाँ बार बात कर रहे हैं शेयर होल्डर। शेयर होल्डर कहाँ रिमूव करेंगे, एजीएम के अंदर, एनुअल जनरल मीटिंग, या ईजीएम के अंदर भी रिमूव किया जा सकता है, ओके, यानी कि जनरल मीटिंग में रिमूव करेंगे शेयर होल्डर्स। लेकिन क्या एकदम से हटा देंगे उसको, एकदम से रिमूव कर देंगे बीच में ही? नहीं। उसके लिए क्या होता है, कौन रिमूव कर सकता है, तो यहां पर देखिए थोड़ा सा, ठीक है, 1% वोटिंग पावर हो ऐसे शेयर होल्डर्स जिनके पास कितनी है, 1% वोटिंग पावर, या फिर उनके पास जो पेड अप शेयर कैपिटल है वो 5 लाख रुपए की है। मतलब समझे नहीं, मैं बताता हूं। ऐसे शेयर होल्डर जिनके पास एक परसेंट वोटिंग पावर है या फिर उन्होंने पांच लाख रुपए तक के शेयर खरीद रखे हैं जिनकी पेड अप शेयर कैपिटल पांच लाख रुपए तक की है, उनकी वैल्यू इतनी है फाइव लाख रुपीस। इन दोनों में से जो भी कम हो, अगर वो क्राइटेरिया पूरा करते हैं अगर ये शेयर होल्डर, तो इन शेयर होल्डर, ये शेयर होल्डर जो है जिस भी डायरेक्टर को हटाना चाहते हैं कंपनी में, उसके लिए एक स्पेशल नोटिस भेजेंगे कंपनी को चौदह दिन पहले एजीएम से, एजीएम या ईजीएम जो भी है उससे कितने दिन पहले, चौदह दिन पहले एक स्पेशल नोटिस भेजेंगे कि हम फलाना डायरेक्टर को हटाना चाहते हैं, उसका स्पेशल नोटिस। ओके, फिर क्या होगा, कंपनी जो है उस स्पेशल नोटिस की एक कॉपी लेगी, उस स्पेशल नोटिस की एक कॉपी लेगी और वो कॉपी पता है किसको सेंड करेगी। देखो इन शेयर होल्डर्स ने तो स्पेशल नोटिस सेंड कर दिया कंपनी को, यानी कि बीओडी को। अब कंपनी क्या करेगी, यानी कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करेंगे, उस स्पेशल नोटिस की कॉपी सेंड करेंगे उस डायरेक्टर को जिसको रिमूव किया जाना है, जिस डायरेक्टर को रिमूव किया जाना है, प्रपोज टू बी रिमूव्ड, ठीक है। तो उस डायरेक्टर को उस स्पेशल नोटिस की कॉपी भेजेंगे और डायरेक्टर उस कॉपी को पढ़ेगा और उसके बाद अपना पक्ष रखेगा। तो एक रिप्रेजेंटेशन लेटर जो है ये डायरेक्टर किसको भेजेगा, कंपनी को भेजेगा। तो अभी क्या क्या काम हुए, एक तो काम हुआ कि जो शेयर होल्डर किसी डायरेक्टर को हटाना चाहते हैं वो स्पेशल नोटिस भेजेंगे कंपनी को, कंपनी उस स्पेशल नोटिस की कॉपी भेजेगी उस डायरेक्टर को जिसको रिमूव करना है, वो डायरेक्टर अपना पक्ष रखने के लिए एक रिप्रेजेंटेशन लेटर भेजेगा कंपनी को। लेकिन ये जो स्पेशल नोटिस है ये कौन से शेयर होल्डर भेज सकते हैं, ये वे शेयर होल्डर भेज सकते हैं जिनके पास या तो एक परसेंट वोटिंग पावर है या पांच लाख रुपए तक की पेड अप शेयर कैपिटल की वैल्यू के शेयर्स उनके पास में है। ओके, अब कंपनी क्या करेगी, अपना काम करेगी। कंपनी सर्कुलेट करेगी कॉपी, किसकी कॉपी, दो चीजों की, एक तो स्पेशल नोटिस की कॉपी और एक रिप्रेजेंटेशन लेटर की कॉपी। इनको सर्कुलेट करेगी। सर्कुलेट किनको करेगी, बाकी जो भी शेयर होल्डर्स है उनको करेगी। कब करेगी, at least seven day before AGM, जो एनुअल जनरल मीटिंग होनी है उससे सात दिन पहले। ये स्पेशल नोटिस कंपनी को कितने दिन पहले भेजेंगे, चौदह दिन पहले। फिर वहां से वो कॉपी उसको भेज देगा, उसका लेटर, रिप्रेजेंटेशन लेटर आ जाएगा और फिर कंपनी एजीएम से कम से कम सात दिन पहले जो स्पेशल नोटिस है और जो रिप्रेजेंटेशन लेटर है उन दोनों की कॉपी जो है वो सर्कुलेट करेगी बाकी सारे मेंबर्स को। और फिर जिस दिन एजीएम होगी, ठीक है, जिस दिन एजीएम होगी, एनुअल जनरल मीटिंग या ईजीएम जो होगी, ठीक है, कंडक्ट करी जाएगी, उसमें ओआर पास किया जाएगा। कैसे किया जाएगा, वोटिंग के थ्रू।
अगर ओआर पास हो गया तो उस डायरेक्टर को रिमूव किया जाएगा, और अगर ओआर पास नहीं हुआ तो मान लेते हैं रिमूवल के फेवर में केवल 30% वोट ही आए, 70% वोट आए कि रिमूव मत करो, तो रिमूव नहीं करेंगे उस डायरेक्टर को, रिमूव नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर ओआर पास हो गया, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास हो गया, क्योंकि कारण सारे बताए जाएंगे जो स्पेशल नोटिस में लिखे हुए हैं, सारे शेयर होल्डर मेंबर पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद ओआर पास होने के बाद में डायरेक्टर को रिमूव किया जाएगा और DIR 12 फॉर्म भर के आरओसी को इस बारे में सूचना कंपनी देगी। तो ये होता है रिमूवल ऑफ पूरा डायरेक्टर का सेक्शन के अंदर जो प्रोसेसिंग है वो मैंने आपको बता दी और फॉर्म नंबर वगैरह डेज भी बता दिए। अब आप अगर इसको पैराग्राफ में पॉइंट्स वाइज भी लिख देते हैं तो भी एग्जामिनर अच्छे से समझ आएगा और आपको मार्क्स दे देगा। इसके अलावा अब अगर आप थ्योरी पढ़ते हैं ना, अब अगर क्या पढ़ लेते हैं, थ्योरी पढ़ लेते हैं, तो भी थ्योरी आप जैसे ही पढ़ेंगे आपको वो समझ आ जाएगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.